नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, यदि आपका भी ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है और आपको ब्लड प्रेशर के लिए दवाइयाँ खानी पड़ रही हैं या इसके साथ में आपका bad cholesterol भी हाई है, आपके शरीर में ट्राइग्लिसराइड है और आपको दिल की बीमारियों का खतरा है कि आपको हार्ट ब्लॉकेज है या आपकी हार्ट बीट अधिक रहती है जिससे कि आपको लगता है हार्ट अटैक आने का, या फिर आपको डायबिटीज है या आपका पाचन कमजोर है और आपके शरीर को बीमारियों ने घेर रखा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी हर्ब के बारे में बताऊंगा जो आपके शरीर की सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। इन सारी बीमारियों से आपको परमानेंट छुटकारा दिला सकती है और वो भी सिर्फ 30 दिनों में। दोस्तों, इससे आपकी डायबिटीज कंट्रोल में रह सकती है, आपका बीपी कंट्रोल में रह सकता है, आपका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रह सकता है, आपका मोटापा कंट्रोल में रह सकता है, आपका पाचन सही हो सकता है। और सिर्फ इस एक हर्ब का, Magic Herb का आपने लगातार 30 दिन तक प्रयोग करना है। इसका सिर्फ एक टुकड़ा ही काफी है आपके शरीर की सैकड़ों बीमारियों से आपको बचाने के लिए। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस Magic Herb की बात कर रहे हैं वो दोस्तों आपको अपने ही घर में मिल जाएगी। आप उसका प्रयोग भी करते हैं लेकिन आपको उसके प्रयोग करने का सही तरीका नहीं पता, तब ही आपको पूरा फायदा नहीं मिलता जितना कि आपको मिलना चाहिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिस Magic Herb की हम बात कर रहे हैं वह है दोस्तों अदरक, जिंजर। दोस्तों, अदरक में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचा सकती हैं। जरूरत है तो सिर्फ आपको जानने की। अदरक में बैक्टीरियल और फंगल संक्रमणों से लड़ने में आपके शरीर की मदद करता है। अदरक के इस्तेमाल से आप अर्थराइटिस के दर्द से राहत पा सकते हैं, जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द को कम कर सकते हैं, क्योंकि अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और दर्द निवारक गुण मौजूद होते हैं। बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। और यदि मैं बात करूं, यदि आप पाचन मजबूत करना चाहते हैं तब भी आप अदरक का सेवन कीजिए जिस तरीके से मैं बताऊंगा। इससे आपका पाचन मजबूत होगा और आपको पेट दर्द, पेट की ऐंठन, मरोड़, पेट में गैस, कब्ज और एसिडिटी जैसी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये आपके शरीर के हर प्रकार के दर्द का निवारण के लिए काम करेगी। इसके लिए आप अदरक के तेल का प्रयोग भी कर सकते हैं। जहां भी आपको दर्द हो वहां पर अदरक के तेल की मसाज कीजिए और जो नुस्खा मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा उस नुस्खे का सेवन कीजिए। यदि आपको माइग्रेन का दर्द रहता है और आप बहुत परेशान हो चुके हैं दवाइयां ले लेकर, तब भी आज का ये नुस्खा आपके लिए काम करेगा। दोस्तों, ये आपके दिल को मजबूत बनाएगा, आपके दिल को बीमारियों से बचाएगा, क्योंकि अदरक में सूजन मुक्त कणों का प्रभाव, खून जमने को पतला करने का और बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने वाले गुण होते हैं। और जब आपका खून गाढ़ा नहीं होगा, खून पतला रहेगा तो आपको ब्लॉकेज भी नहीं होगी, आपके खून का प्रवाह प्रॉपर रूप से बना रहेगा। और दोस्तों वैसे भी हमें दिल की बीमारियां तभी होती हैं जब या तो हमें ब्लड प्रेशर की बीमारी हो या कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो, तभी हमें 99% चांस रहते हैं कि दिल की बीमारी होगी। और जब आपका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में बना रहेगा, आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में बना रहेगा, तब आपको दिल की बीमारियां होने का खतरा बेहद कम होता है। और ऊपर से यदि आपकी डायबिटीज कंट्रोल में बनी रहेगी, आपका शुगर लेवल कंट्रोल में बना रहेगा, तो इससे आपको किसी तरह का कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा। और जब कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा तो आपके पूरे शरीर का भी कबाड़ा नहीं बनेगा, यानी आपका पूरा शरीर भी हेल्दी बना रहेगा। दोस्तों ये अदरक आपके शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने का काम करेगा और इस अदरक के अंदर एंटी ओबेसिटी गुण भी होते हैं जो आपके मोटापे को कंट्रोल करने का भी काम करेगा, आपको त्वचा की बीमारियों से बचाने का काम करेगा। आपको दोस्तों ये तो पता लग गया कि आप अदरक का प्रयोग करेंगे तो आपको अदरक से ये सारे फायदे हो जाएंगे। आपको इसके एक टुकड़े का प्रयोग करना है और आप अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं। अब जानते हैं इसके प्रयोग करने का सही तरीका। दोस्तों आपने क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और एक गिलास पानी में आपने एक टुकड़ा अदरक का डालकर उसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देना है, सिर्फ आधे घंटे के लिए। इससे क्या होगा कि अदरक के गुण उस पानी में आ जाएंगे और फिर आप उस पानी को उबालिए उस अदरक के साथ में और ऊपर से एक चुटकी दालचीनी डालिए और ऊपर से डालिए दो लौंग। और दोस्तों इस पानी को उबालिए जब तक ये एक गिलास लिया था वो आधा न रह जाए, और जब यह पानी आधा रह जाए तब आप इसका सेवन कीजिए। आप इसमें शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको डायबिटीज़ की बीमारी है तब आपने शहद का प्रयोग नहीं करना है, तब आपने खाली अदरक का ही प्रयोग ऐसे ही करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपको ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से परमानेंट छुटकारा मिल जाएगा, और वो भी 30 दिनों के अंदर। फिर आपको कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, टेंशन आदि की कोई समस्या नहीं होगी। इससे सस्ता कोई इलाज आपका हो नहीं सकता और ये इलाज भी आपके घर में मौजूद है, सिर्फ ज़रूरत है तो आपको अपनाने की। तो दोस्तों आज ही इस नुस्खे को अपने घर पर बनाइए और इसका प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।